तो दोस्तों एक और नई वीडियो में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि Redmi Note 8 device के लिए चाइना में Android 11 का ऑफिशियल अपडेट रिलीज़ किया जा चुका है MIUI version 12.0.3.0 के साथ में। सो गाइस काफ़ी ढेर सारे लोग कमेंट कर रहे हैं कि भाई आप इस अपडेट का Full Changelog फीचर करो, हमें बताओ कि इस अपडेट में कौन-कौन से नए फीचर ऐड किए गए हैं, ताकि जब यह अपडेट हम तक पहुंचे तो हम लोगों को पता रहे कि इस अपडेट में कौन-कौन से नए फीचर देखने को मिलेंगे। सो गाइस फाइनली वह वीडियो लेकर आ चुका हूं। आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि आपके Redmi Note 8 device में Android 11 update के बाद में कौन-कौन से नए फीचर ऐड किए गए हैं। आज की इस वीडियो में हम इस अपडेट का Full Changelog करने वाले हैं। तो यार यह जो वीडियो है काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। इस वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक जरूर से देखते रहिएगा। इसके साथ अगर आप लोगों ने हमारे इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले इसी तरह के अमेजिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल सके जैसे हम वीडियो अपलोड करते हैं। सो गाइस आप लोग हमें ज़रूर से कमेंट करके बता दीजिएगा कि आप लोगों के पास Redmi Note 8 का कौन सा कलर वाला फ़ोन आप लोग यूज कर रहे हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर जो पहला फीचर निकल के आता है वो सबसे बड़ा फीचर देखने को मिलता है, जो कि है Android 11। जी हाँ दोस्तों, Android 11 आप लोगों को यहाँ पर इस अपडेट में देखने को मिलता है। साथ ही साथ अगर दूसरे फीचर की बात करें तो आप लोगों को यहाँ पर एडिशनल सेटिंग में जाओगे तो यहाँ पर आप लोगों को फुल स्क्रीन डिस्प्ले देखने को मिलेगा, जहाँ से आप लोग नेविगेशन बार को अपने डिवाइस में इनेबल कर सकते हैं। तो जो दूसरा फीचर है आप लोगों को देखने को मिलेगा इस अपडेट में। साथ में दोस्तों अगर आप लोग जाते हैं होम स्क्रीन में, तो होम स्क्रीन में जाने के बाद में आप लोग जाते हैं नीचे, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं अरेंज आइटम इन रिसेंट। तो ये वाला फीचर भी आप लोगों को इस अपडेट में Android 11 अपडेट में आपके Redmi Note 8 device में देखने को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर जो Android 11 का बबल्स का फीचर वो होता है वो भी देखने को मिल सकता है। मैं आपको बता दूं कि कंफर्म नहीं है, क्योंकि काफ़ी ढेर सारे डिवाइसेस में Android 11 अपडेट के बाद में बबल्स का जो फीचर है उसे रिलीज़ नहीं किया गया है। साथ में आपकी डिवाइस में कुछ और छोटे-मोटे चेंजिंग किए जा सकते हैं। साथ में आपकी डिवाइस का जो परफॉर्मेंस है उसे इंक्रीज़ किया जा सकता है और यहाँ पर कुछ चेंज नहीं किया जाएगा। सो गाइस फाइनली यही था आज की इस वीडियो में। अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आए हो तो यार इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ अगर आप लोगों को इस अपडेट का सबसे पहले OTA link चाहिए तो आप लोग हमारे Telegram channel technicalshivamji को ज्वाइन कर लीजिए। आप लोगों को सिंपली टेलीग्राम पर Technical Shivam Ji सर्च कर लेना है या फिर उसका जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है।